Hey guys, good morning everyone. So guys, आपको पता ही है हम यहाँ पे दृष्टि current affairs की वार्षिकी को, वार्षिकी को कर रहे हैं, आई मीन, और यहाँ तक हमने छोड़ा था लास्ट वीडियो में, तो अब यहाँ से ही हम लोग स्टार्ट करेंगे, ओके। और इसकी पीडीएफ मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ टेलीग्राम पे, अगर किसी को चाहिए तो वहाँ से ले सकता है, ठीक है। और कल गाइज कोई वीडियो नहीं आया, उसका रीज़न यही है कि कल यूपीएससी का एग्ज़ाम था, तो आई होप आप लोगों ने भी दिया होगा वो एग्ज़ाम, और बहुत थक गए थे यार, इतना थक गए थे। एक्चुअली मैं ना थोड़ा लेट हो गई थी ट्रैफिक जाम की वजह से, तो थोड़ा सा दौड़ लगा के भी जाना पड़ा एग्ज़ाम सेंटर पे। 800 मीटर की दौड़ लगाई मैंने, मैंने कभी दौड़ वौड़ लगाई नहीं है, तो मतलब इतना थक गए थे बुरी तरह से, एकदम गेट बंद होने वाला था तभी पहुँचे थे एग्ज़ाम सेंटर पे। तो क्या बताएं, बस कल इसलिए कोई वीडियो नहीं आ पाया, बहुत ज़्यादा थक्का होने की वजह से। सो, अब हम बातों को बंद करके यहीं पे स्टार्ट करते हैं, ओके। सो जो सबसे पहली न्यूज़ है, थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेती हूँ। यस, हंस सॉरी हेंसन क्रेटर के बारे में है ये न्यूज। तो आइए देखते हैं क्या है ये हेंसन क्रेटर, ओके। तो जो नासा है, अमेरिकन अंतरिक्ष एजेंसी, इसके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव, कहाँ पे, चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव यानी कि साउथ पोल पर स्थित क्रेटर का नामकरण हेंसन क्रेटर कर दिया, ठीक है, नासा ने। ओके, मैंने थोड़ा सा इसको छुपा दिया है, एक मिनट दोबारा से लेते हैं, ठीक है। क्या क्या यहाँ से नोट करना है हम लोगों को, जो अमेरिकन अंतरिक्ष एजेंसी है नासा, उसने चंद्रमा के दक्षिण ध्रुव यानी कि साउथ पोल पे स्थित एक क्रेटर, क्रेटर मतलब एक गड्ढे को बोलते हैं आई थिंक, ठीक है, उसका नामकरण कर दिया है हेंसन क्रेटर, ओके। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है बस कि हेंसन क्रेटर नाम कहाँ पे रखा गया है, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर स्थित एक क्रेटर का नाम रखा गया, किसके द्वारा रखा गया, नासा के द्वारा रखा गया। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसके ज़्यादा कुछ भी इंपॉर्टेंट यहाँ पे नहीं है। अच्छा, ये रखा किसके नाम पे गया है, तो यह नाम वर्ष उन्नीस सौ नौ में पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाले अमेरिकी अश्वेत व्यक्ति मैथ्यू अलेक्जेंडर हेंसन के नाम पे रखा गया, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। और हेंसन उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाले पहले व्यक्तियों में से एक हैं, ओके। सो गाइज एक्चुअली मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इसको पॉज किया था क्योंकि मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गई थी। यहाँ पे लिखा हुआ है हेंसन उत्तरी ध्रुव, ध्रुव तक पहुँचने वाले व्यक्तियों में से एक हैं, ना कि पहले हैं, ठीक है। क्योंकि मैंने पढ़ा हुआ था कि उत्तरी ध्रुव पर जो सबसे पहले गए हैं वो रॉबर्ट पियरी गए हैं, दक्षिणी ध्रुव पर अमुंडसन गए हैं। तो यहाँ पे हेंसन नाम देख के मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हुआ, लेकिन अब वो क्लियर हो चुका है कि ये पहुँचने वालों में पहुँचने वाले व्यक्तियों में से एक हैं, ठीक है, सबसे पहले नहीं है, ओके। तो आप लोग भी don't get confuse, okay. Okay, Hansen उत्तरी ध्रुव तक पहुंचने वाले पहले व्यक्तियों में से एक है, ना कि पहले व्यक्ति हैं। तो पहले व्यक्ति कौन थे उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाले? रॉबर्ट पियरी थे, एंड जो दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचे थे वो एमंडसन थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब।
इससे ज़्यादा कुछ भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे तो बहुत सारे फैक्ट्स दे रखे हैं, इतने थोड़ा ना पढ़ेंगे हम लोग। Okay, so G S L V F ten E O S zero three mission असफल, असफल तो रहा है लेकिन था इंपॉर्टेंट फिर भी। सो पढ़ते हैं जी एस एल वी, मतलब इसको लॉन्च कहाँ से किया गया था? तो श्रीहरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। और ये एक्चुअली था क्या, ये भू अवलोकन उपग्रह था, ई ओ एस, इसी से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, ठीक है। तो E O S zero three एक भू अवलोकन उपग्रह था। ओके, नाम से ही स्पष्ट है। अच्छा, ये करता क्या? तो भू अवलोकन करने में करता क्या? प्राकृतिक आपदाओं के साथ साथ जल निकायों, फसलों, वन आवरण परिवर्तनों आदि इत्यादि की निगरानी में सक्षम उपग्रह था। ओके, और नेक्स्ट थिंग है कि इसरो का साउंडिंग रॉकेट। तो इसरो द्वारा sounding rocket R H five six पाँच सौ साठ, five hundred sixty and M की सेकेंड को लॉन्च किया गया है, ठीक है। साउंडिंग रॉकेट क्वेश्चन इसी तरीके से आ सकता है कि अभी रिसेंटली अगर क्वेश्चन की लैंग्वेज बड़ी करनी होगी तो इसको भी ऐड कर देगा, जैसे कि अभी रिसेंटली श्री सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र हरिकोटा से इसरो द्वारा साउंडिंग रॉकेट को लॉन्च किया है, उसका नाम क्या है? तो इस तरीके से आ सकता है, right. R H five six five hundred sixty M की सेकंड उसका नाम है, ठीक है। तबीयत कल से ख़राब हो रखी है, पता नहीं क्या हो गया। ओके, तो यहाँ पे तो हम कर चुके हैं साउंडिंग रॉकेट जो अभी रिसेंटली इसरो ने लॉन्च किया, क्या नाम है उसका, थोड़ा सा इसको अंडरलाइन भी कर देते हैं, आर एच पाँच सौ साठ एम के टू। ओके, कहाँ से लॉन्च किया है? तो हमारे यहाँ मोस्टली यहीं से सब कुछ लॉन्च होता है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। ओके ओके, सो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, वर्तमान में भारत द्वारा संचालित तीन सा, साउंडिंग रॉकेट हैं, कौन कौन से हैं वो? एक आर एच टू हंड्रेड है, ओके, एक R H three hundred M K two two है, और एक अभी ये रिसेंटली थर्ड वाला जो है ये R H five sixty M K second. Okay, अब आगे बढ़ते हैं। ये वाला जो है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक हमने दो न्यूज़ पढ़ी है, लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाली न्यूज़ आ चुकी है। क्या है इसमें देखते हैं। P S L V C fifty one Amazonia one. तो ये अमेजोनिया जो अमेजोन के जंगल हैं ब्राज़ील में, यानी कि साउथ अमेरिका में जो ब्राज़ील कंट्री है उसमें है ये वन, वर्षा वन, राइट। और जो दुनिया को ऑक्सीजन प्राप्त होती है उसका ट्वेंटी परसेंट अमेजोन के जंगलों से ही प्राप्त होती है और इस इसमें बहुत फ्रीक्वेंटली आग लगने की घटना भी यहाँ पर होती रहती है, ठीक है। इस बारे में न्यूज़ में भी आता रहता है ये। इस कारण से आग लगने की घटनाओं के कारण से सो अट्ठाईस फरवरी 2021 को अच्छा अट्ठाईस फरवरी को हमारे यहाँ विज्ञान दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, ओके। सो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने आंध्र प्रदेश के श्री श्रीहरिकोटा स्थित, एक सेकेंड गाइज, इसरो ने श्रीहरिकोटा स्थित केंद्र से P S L V C fifty one के माध्यम से कुल 19 उपग्रहों को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया है, ठीक है। और वर्ष 2021 में इसरो का पहला, मतलब ये तो कोई इंपॉर्टेंट लाइन है नहीं हमारे लिए, इंपॉर्टेंट यही है कि अभी अमेजोनिया वन को प्रक्षेपित किया गया है, हमें लॉन्च किया गया है, किससे किया गया है, वाहन का क्या नाम है, P S L V. P S L V full form तो आई थिंक आपको पता ही होगी, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। तो ये एक व्हीकल होता है लॉन्च करने के लिए, ठीक है। तो P S L V C fifty one के द्वारा अमेजोनिया वन को लॉन्च किया गया है। इन, इसमें टोटल कितने उपग्रह थे, कितने सैटेलाइट थे, उन्नीस थे। और इसरो का यह कौन सा मिशन था, तो तिरपनवा था। ये भी याद रखना, कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो इसमें है क्या कि जो अमेजोनिया था मुख्य उपग्रह था इसका, उन, उन्नीस में से सबसे मुख्य उपग्रह जो था ये अमेजोनिया ही था। और ये कौन से कंट्री का था, तो ब्राजील का था, जैसा कि इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, राइट। और भारत सरकार के अंतरिक्ष विभाग के अधीन न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यह पहला पूर्णतः वाणिज्यिक मिशन था। एक्चुअली गाइज ये एक, जैसे कि इसके नाम से भी क्लियर हो रहा है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, तो एक मतलब इस इसरो को असिस्ट करने के लिए एक समझ सकते हैं इसको हम लोग, ठीक है, new space India limited, okay. तो आगे बढ़ते हैं अब। यह पहला पूर्णतः वाणिज्यिक मिशन था एन एस I L का, ओके। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ से इम्पोर्टेंट बस यही है कि अमेजोनिया वन को अभी रिसेंटली लॉन्च किया है P S L V C fifty one के द्वारा। कहाँ से लॉन्च किया है, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया है। कौन सा मिशन था, तिरपनवा मिशन था। और अमेजोनिया कहाँ का था, तो ब्राजील का था, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अच्छा, इसमें अमेरिका के भी तेरह उपग्रह शामिल थे, उन्नीस किए थे ना, तो एक तो हमें उसका था ब्राजील का, ठीक है, और तेरह जो थे उसमें अमेरिका के थे, पांच भारत के थे। भारत के कौन कौन से थे ऐसा कुछ यहाँ पे गिवन नहीं है। अच्छा, ये सब थिंग्स हैं लेकिन ये इम्पोर्टेंट नहीं है इतना, इसमें से कुछ आने वाला नहीं है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
स्पेस हरिकेन अंतरिक्षीय तूफान, इसके बारे में बात कर लेते हैं। नेचर कम्युनिकेशंस पत्रिका, नेचर एक साइंस की भी आती है, एक यहाँ पे कम्युनिकेशन की भी आती है। ओके, तो प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार चीन के वैज्ञानिकों ने उत्तरी ध्रुव के ऊपर पहली बार एक स्पेस हरिकेन या अंतरिक्ष तूफान का पता लगाया है। ठीक है, कहाँ के वैज्ञानिकों ने लगाया? चाइना के वैज्ञानिकों ने उत्तरी ध्रुव के ऊपर, राइट। इस से पहले स्पेस हरिकेन को केवल सैद्धांतिक परिघट-, परिघटना माना जाता था। तो गाइज अगर पहली बार ऐसा हुआ है, अंतरिक्ष में तूफान का पता लगाया है, तो ये भी पूछा जा सकता है कि किस कंट्री के वैज्ञानिकों ने लगाया है, चाइना के ने लगाया है, कहाँ पे लगाया है, उत्तरी ध्रुव के ऊपर लगाया है, राइट। आगे बढ़ते हैं तो आगे उसमें कुछ और भी होगा। तो ये क्या है कि इलेक्ट्रॉन की वर्षा करने वाले इस स्पेस हरिकेन को पहली बार उत्तरी ध्रुव के ऊपर वात-, ऊपरी वातावरण में रिकॉर्ड किया गया है, ठीक है। ऐसा होते पहले कभी नहीं देखा गया है, ओके। तो पहली बार ऐसा हुआ है, तो आ भी सकता है कि स्पेस हरिकेन को किस कंट्री के वैज्ञानिकों ने देखा है, चाइना के ने देखा है, कहाँ पे देखा है, उत्तरी ध्रुव पे देखा है, करता क्या है स्पेस हरिकेन, आई मीन इससे प्रभाव क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन की वर्षा करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की वर्षा करता है, लिखा हुआ तो ऐसे ही है, इलेक्ट्रॉन की वर्षा करने वाले, ओके। आगे बढ़ते हैं तो आगे ऐसा, ऐसा सॉरी आगे इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। अच्छा, ये स्पेस हरिकेन जो था ये एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा था, ओके। नेक्स्ट है कि mission P S L V C fifty C M S zero one, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं जितना अमेजन इम्पोर्टेंट था ना उतना ये नहीं है, लेकिन फिर भी हमको तो पढ़ना पड़ेगा। तो mission P S L V C fifty की सफलतापूर्वक संपन्न हुई है उड़ान, कहाँ से? श्रीहरिकोटा, वही एक, एक ही नाम आता है हमारे यहाँ से निकल के, तो और इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक ये वाला भी इंपॉर्टेंट है guys, P S L V C forty nine E O S zero one mission, ये वाला सफल रहा है, ठीक है। एक और अर्थ ऑब्जर्वेशन मिशन आपने ऊपर देखा था, वो असफल रहा था, लेकिन ये वाला सफल रहा है। P S L V C forty nine E O F E O S zero one mission, earth observation mission. Actually मुझे लगा था कि बाहर से किसी ने आवाज़ दी तो मैंने इसको रोक के थोड़ा देखा था बाहर, ओके। सो इस मिशन को भी कहाँ से लॉन्च किया गया है? श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से ही लॉन्च किया गया है। और E O S zero one ये तो एक्चुअली इंडिया का था, और इसके अतिरिक्त नौ विदेशी उपग्रह भी इसमें थे, ठीक है। टोटल टेन को किया गया है, तो एक तो हमारा इंडिया का था E O S zero one and नौ विदेशी उपग्रह इसमें शामिल थे। किससे लॉन्च किया गया है? तो P S L V C forty nine vehicle से लॉन्च किया गया है, ओके। आगे बढ़ें तो, और ये करेगा क्या? तो ये तो आपको बताइए करेगा क्या आप। ई ओ एस मिशन है, भू अवलोकन उपग्रह है, तो क्या करेगा? मुख्यतः कृषि, वानिकी तथा आपदा प्रबंधन जैसे क्षेत्रों में सहयोग करेगा, ओके।
और वज़न वज़न कोई याद रखने की वाली थिंग्स नहीं है गाइज़। और E O S zero one एक राडार इमेजिंग उपग्रह रीसैट ही है, ठीक है। तो रीसैट है, ओके, ई ओ एस जो है रीसैट है, ठीक है। ये अच्छा, ये मिशन जो गया है इसमें नौ विदेशी उपग्रहों का प्रक्षेपण किया गया है। इसमें एक लिथुआनिया का था, एक लग्जमबर्ग का था और अमेरिका के चार थे। क्या ये भी इम्पोर्टेंट है? हो सकता है कि पूछ लिया जाए। एक लिथुआनिया यानी कि ये बाल्टिक कंट्रीज में से एक आई है, एक लग्जमबर्ग है और चार अमेरिका के हैं, ठीक है। अच्छा, बाल्टिक कंट्रीज के नाम मैंने अभी दो तीन दिन पहले आपको बोला था कि आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी कंट्रीज बाल्टिक में आती हैं। लिथुआनिया है, लाटविया है एंड एक और कौन सी है, फिर से मैं भूल गई, तीन कंट्रीज आती हैं उसमें, लिथुआनिया, लाटविया और इसी तरीके से पीछे से कोई विया ईया वाली मेरे को याद नहीं आ रहा, सॉरी। लिथुआनिया, लाटविया, आपने अगर यूरोप का मैप आपने देखा है तो आपको पता होगा ये, ठीक है। एक और कंट्री इसमें ऐसी है इसी नाम वाली है, मेरे को याद नहीं आ रहा, सॉरी। तो ये इसका पूरा डिटेल यहाँ पे दे रखा है, ओके। इस डिटेल से हमको कोई लेना देना नहीं है, आगे बढ़ते हैं। ये क्या है? अंतरिक्ष विभाग एवं मेसर्स अग्निकुल के मध्य समझौता, ओके, छोड़िए इसको भी, ओके। इसरो का मिशन शुक्रयान नवंबर 2020 में स्वीडन ने भारत के शुक्रयान वन मिशन से जुड़ने का निर्णय लिया है, ठीक है। कौन सा कंट्री जुड़ेगा हमारे शुक्रयान मिशन से? तो स्वीडन। इस, और इसकी कैपिटल क्या है स्वीडन की? स्टॉकहोम। स्टॉकहोम ही है ना? हाँ, स्टॉकहोम ही है, मुझे याद आ गया, ठीक है। तो और Swedish Institute of Space Physics एवं भारत की अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि इसरो के मध्य सहयोग पर आधारित यह दूसरी परियोजना होगी, ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इस मिशन का उद्देश्य क्या है? शुक्र ग्रह के वातावरण का अध्ययन करना है, वो तो इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है बस यही आप याद रखिए कि शुक्र मिशन के लिए कौन सा कंट्री ने भारत के साथ आया है, तो स्वीडन आया है, ठीक है, ओके। ये शुक्र ग्रह हेतु अन्य देशों के मिशन है, ओके। सो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट थिंग है यहाँ पे कि कल्पना चावला के नाम पर कार्गो अंतरिक्ष यान का नाम रखा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि Kalpana Chawla Indian originate person है, ठीक है। तो देखते हैं कि अक्टूबर 2020 में अमेरिकी एरोस्पेस एवं रक्षा प्रौद्योगिकी कंपनी नॉर्थ्रोप ग्रुम्मान कॉरपोरेशन ने अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन हेतु कंपनी के चौदहवें पुनः आपूर्ति मिशन एन जी फोर्टीन को अमेरिका के वर्जीनिया स्थित वाल्प्स द्वीप से प्रक्षेपित किया, ठीक है। ये तो हो गया वाल्प्स द्वीप से प्रक्षेपित किया। कल्पना चावला का नाम किसके नाम पे रखा गया है? इस मिशन के तहत कंपनी के एंटारेस रॉकेट के माध्यम से सिग्नस अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया गया है और नॉर्थ्रोप ग्रुम्मान द्वारा एन जी फोर्टीन सिग्नस अंतरिक्ष यान का नाम, अच्छा इस, इसी अंतरिक्ष यान का नाम guys N G fourteen Cygnus अंतरिक्ष यान का नाम कल्पना चावला के नाम पे रखा गया है। तो इसमें कल्पना चावला का नाम कहाँ से आ गया? मेरे को तो कल्पना नाम नहीं दिख रहा इसमें। इसका नाम है एन जी फोर्टीन सिग्नस अंतरिक्ष यान। तो एन जी फोर्टीन सिग्नस में कल्पना नाम कहाँ आया है? मेरे तो दिमाग में आई नहीं रही बात। ठीक है, देखते हैं, फिर भी देखते हैं, याद रखेंगे बस इसी, इसी चीज़ को। एन जी फोर्टीन सिग्नस ये उस यान का नाम है और ये कल्पना चावला के नाम पर रखा गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अच्छा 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 अच्छा, ओके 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 ओके। अब इस यान को कल्पना चावला, एस एस कल्पना चावला ही बोला जाएगा गाइस, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन है इधर, ये देखिए। ओके, सो वो वाला सेक्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पे आ जाते हैं अद्यतन, अद्यतन तकनीक एवं प्रौद्योगिकी, यानी कि अपडेटेड I think उसको बोलेंगे हिंदी में, और सॉरी <laughs> अंग्रेजी में। तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। एन जी फोर्टीन का नाम रखा गया है S S Kalpana Chawla. Okay, और कल्पना चावला के बारे में तो आप जानते ही हो कि भारतीय मूल की पहली महिला थी अंतरिक्ष में जाने वाली। अच्छा, अभी रिसेंटली तीसरी महिला और बनी है, शिरीषा बांडला, सुना ही होगा आपने नाम। दूसरी कौन थी? सुनीता विलियम्स थी। तीसरी कौन थी? तो शिरीषा बांडला। अभी रिसेंटली जब हम लोग जूनियर असिस्टेंट का टाइपिंग करते थे ना, तो वहाँ पे मेरी टाइपिंग पे भी एक पैराग्राफ था, उसमें भी नाम आया था शिरीषा बांडला का, तो तभी से मुझे याद था ये, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2021, तो कौन देता है इसको? सी एस I R देता है। C S R, C S I R means वैज्ञानिक, इसका फुल फॉर्म क्या है? वैज्ञानिक, सॉरी, वैज्ञानिक एवं अनुसंधान परिषद। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसको? काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड अनुसंधान को तो इंग्लिश में बोलते हैं रिसर्च बोलते हैं आई थिंक. इसका फुल फॉर्म मेरे को समझ में नहीं आ रहा यार। काउंसिल ऑफ साइंटिफिक रिसर्च, मेरे दिमाग में कुछ आ, आता नहीं है। मेरे दिमाग में अगर कुछ जो कोई चीज़ मतलब नहीं आनी है ना तो नहीं आनी है। हाँ, जबकि पता है क्या है इसका फुल फॉर्म, हिंदी मेरे सामने लिखी हुई है फिर भी इंग्लिश नहीं कर पा रही हूँ। देख रहे हो ना आप मेरे को। ओके, सो हमको जो याद रखना है वो ये याद रखना है कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार कौन देता है तो सी एस I R देता है। अब की बार किसको मिला है? ये तो कई क्षेत्रों में दिया जाता है, जैव विज्ञान, रसायन विज्ञान, पृथ्वी। अरे इतना कौन याद रखेगा? छोड़िए छोड़िए, इतना, इतने सारे लोगों को मिला है तो ये तो आना तो है नहीं। एक काम कीजिए आप, बस क्या करना है आपको कि बस इतना याद रखिए कि सी एस I R कौन सा पुरस्कार देता है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, ठीक है, ओके। इसे ज़्यादा याद रखोगे तो दिमाग में कुछ आएगा नहीं, मेरी तरह गायब हो जाएगा कि सी एस I R की फुल फॉर्म भी क्या है। Digital quality of life index twenty twenty one, इसका तीसरा संस्करण जारी किया गया है, ठीक है। और इस सूचकांक को ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड आधारित साइबर सुरक्षा कंपनी सर्फ शार्क के द्वारा तैयार किया गया है। Digital quality of life index, आपको लग रहा है कि ये इम्पोर्टेंट है? ठीक है, देख ही लेते हैं बस। तो इस digital quality of life index 2021 में इंडिया की रैंक आप याद रखिएगा। ये पांच, ओ, ओ, ये पांच इसके पिलर्स हैं: internet affordability, internet quality, electronic infrastructure, electronic security and electronic government. सारा कुछ इलेक्ट्रॉनिक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो डेनमार्क इसमें नंबर वन है एंड नंबर हमारा फिफ्टी नाइन है इंडिया का। अच्छा, जो एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स था उसमें फोर्टी नाइनवीं रैंक थी इंडिया की। ओके, थोड़ा सा याद करना है क्योंकि यहाँ पे उनसठवां नंबर आया इसलिए रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। एक्सक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स था उसमें इंडिया की रैंक फोर्टी नाइन थी। गुड गवर्नेंस इंडेक्स था उसमें इंडिया की रैंक फोर्टी नाइन थी, लेकिन यहाँ पे फिफ्टी नाइन है। किसमें? कौन सा इंडेक्स है ये फिर से भूल गए, देखना पड़ेगा। Digital quality of life index, ठीक है, digital quality of life index, इसमें इंडिया की रैंक कितनी है? फिफ्टी नाइन। आगे बढ़ते हैं। अब कुछ भी ऐसा आए तो आप भी इसी तरीके से रिवाइज कर लिया कीजिए पिछली चीज़ों को भी, तभी याद रहेगा। मैं इतना कर लेती हूँ रिवाइज फिर भी भूल जाती हूँ, भूलने की बीमारी तो बहुत है मुझे, क्या करें। A T L space challenge क्या है ये ए टी एल, कोई फुल फॉर्म वगैरह है क्या इसकी? ठीक है, देखते हैं। अटल इनोवेशन मिशन, नीति आयोग, इसरो और सीबीएसई के साथ मिलकर, इन चारों ने साथ मिलकर स्कूली छात्रों में अंतरिक्षीय नवाचार तथा रचनात्मकता विकसित करने के दृष्टिकोण से एयरटेल स्पेस चैलेंज की शुरुआत करी। हाँ, अच्छी बात है, अच्छी थिंग है भाई ये तो, भाई जी सॉरी भाई ये तो बड़ी अच्छी थिंग है, ठीक है।
ए टी एल वैसे व्हाट इसका फुल फॉर्म वगैरह नहीं दिया गया, कुछ आगे है क्या? A T L Atal tinkering lab अच्छा जी, ओके जी, ये है अटल टिंकरिंग लैब को स्टार्ट किया गया है guys, Atal tinkering lab space challenge 2021 ठीक है। किस किस ने मिलकर किया है तो ये आ सकता है किस किस ने, नीति आयोग और नीति आयोग का ही ये अटल इनोवेशन मिशन यानी कि एम है, then ISRO and then C B S E. अब बच्चों के लिए क्या है तो सी बी एस ई तो साथ हो गई, और अगर स्पेस के लिए है तो इसरो साथ होगा, और बाकी इन दोनों को भी याद रख लीजिए, अटल इनोवेशन मिशन और नीति आयोग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। प्रथम, प्रथम विद्युत वाहन अनुकूल राजमार्ग, विद्युत वाहन अनुकूल राजमार्ग ऐसा भी होता है। 19 अगस्त 2021 को कारना या फिर कर्ण इसको बोल सकते हैं, कारना झील रिसोर्ट में स्थापित सौर ऊर्जा आधारित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन किया गया। इसके साथ ही दिल्ली चंडीगढ़ राजमार्ग देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन अनुकूल राजमार्ग बन गया। गाइज आप इसको ना मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बना दीजिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ठीक है। देश का पहला ईवी अनुकूल राजमार्ग यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल अनुकूल राजमार्ग कौन सा है? तो दिल्ली टू चंडीगढ़ राजमार्ग, ओके, याद रखना, आना ही आना, देख लेना, अगर गलत करके आया ना कोई तो आपका ही एक नंबर कटेगा, एक नहीं एक से ज़्यादा नंबर कटता है क्योंकि एक नंबर तो गया, ऊपर से वो नेगेटिव भी ले गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आना ही आना है। प्रथम विद्युत वाहन अनुकूल राजमार्ग कौन सा है? दिल्ली टू चंडीगढ़। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन, इसके बारे में बात कर लेते हैं। पिचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री, हाँ जी मैंने भी सुना था उस टाइम जब मोदी जी भाषण दे रहे थे तो बोला था उन्होंने नेशनल हाइड्रोजन मिशन के बारे में, ठीक है। तो इस मिशन के माध्यम से भारत को ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन एवं, अच्छा ग्रीन हाइड्रोजन की बात यहाँ पे आई है तो हमने इसी दृष्टि current affairs में ही एक एनटीपीसी द्वारा एक, एक और मिशन लॉन्च किया गया था, और वो करता क्या था कि एक्चुअली एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था, वहाँ वो भी ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन को लेकर ही था। कहाँ पे था? तो सिम्हाद्री पावर स्टेशन, ओके, आंध्र प्रदेश में था, ठीक है। एनटीपीसी द्वारा स्टार्ट किया गया था, वो भी एक इम्पोर्टेंट थिंग है हमारे लिए, तो याद रखिए। यहाँ पे अब हम यहीं पे आ, आ जाते हैं लौट कर इसी न्यूज़ पे। क्या कह रहा है ये कि ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन एवं निर्यात के लिए ये नेशनल हाइड्रोजन मिशन की शुरुआत की गई है, और हाइड्रोजन ऊर्जा मिशन, ओके, ये तो हो गया, ठीक है। बस इतना ही है कि ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन के लिए नेशनल हाइड्रोजन मिशन की शुरुआत की जाएगी और ऐसी घोषणा प्रधानमंत्री मोदी ने अपने भाषण में की थी और पंद्रह अगस्त पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उल्लेखनीय है कि सर्वप्रथम हाइड्रोजन अर्थव्यवस्था हाइड्रोजन इकोनॉमी नाम शब्द की अवधारणा दक्षिण अफ्रीकी रसायन शास्त्री जॉन ब्रोकिस, गाइज ये तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सर्वप्रथम हाइड्रोजन इकोनॉमी नाम का ये शब्द जो आया है कहाँ से आया है? तो जॉन ब्रेकिस, ब्रोकिस, सॉरी जॉन, हिंदी में तो बो क्रिश लिखा हुआ है, हाँ इंग्लिश हिंदी दोनों में सही है, जॉन बोक्रिश, ठीक है गाइज। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी आप मोस्ट इम्पोर्टेंट मार्क कर लीजिए, ठीक है। हाइड्रोजन इकोनॉमी जो वर्ड दिया है किसने दिया है? जॉन बोक्रिश ने। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय वर्ष 2003 में भारत में राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा board, national hydrogen energy board का गठन किया गया है। तत्पश्चात तत्पश्चात वर्ष 2006 में राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा रोडमैप प्रस्तुत किया गया। ओके। उल्लेखनीय है कि भारत मिशन इनोवेशन नवीकरणीय एवं स्वच्छ hydrogen challenge I C eight I C eight mission innovation renewable and clean high hydrogen challenge I C eight के भागीदार देशों में से एक है। ओके, सो अब यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं, आगे बढ़ते हैं। एक वाहन स्क्रैपिंग नीति आई है गाइज, व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी। तो पीएम मोदी ने राष्ट्रीय ऑटोमोबाइल स्क्रैपेज नीति का शुभारंभ किया है। इस नीति का शुभारंभ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात में निवेश शिखर सम्मेलन इन्वेस्टर समिट के दौरान किया गया। और आगे बढ़ते हैं, इसमें होगा क्या कि वाहन निर्माता स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र नए वाहन खरीदने पर पाँच परसेंट तक की छूट दे सकते हैं, ठीक है। ओके, पाँच परसेंट की छूट मिलेगी, ये भी याद रखना। लेकिन आपको करना क्या है, अपने पुराना जब व्हीकल्स हैं आपके उनको स्क्रैप करोगे आप तभी मिलेगा स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र दिखाने पर, ठीक है। सो आगे बढ़ते हैं। इसमें होगा क्या कि राज्य जो है व्यक्तिगत और वाणिज्यिक वाहनों के लिए रोड टैक्स पर पच्चीस परसेंट, ठीक है। एक तो सबसे पहला क्या है कि जो पर्सनल व्हीकल है आपके, आई मीन प्राइवेट व्हीकल है, उनको आपको रोड टैक्स पे पच्चीस परसेंट की छूट मिलेगी और कमर्शियल व्हीकल पे पंद्रह परसेंट की छूट मिलेगी। और अगर आप स्क्रैपिंग प्रमाण पत्र दिखाओगे तो नया वाहन खरीदने पर आपको पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। और इसके अलावा आई मीन इसके अतिरिक्त पुराने वाहन रखोगे अगर आप तो आपको क्या करना हो, क्या करे, क्या किया जाएगा, राज्य अतिरिक्त ग्रीन टैक्स लगाएँगे आप पे, ठीक है।
निजी वाहनों के पंजीकरण शुल्क के नवीनीकरण शुल्क में वृद्धि कर दी जाएगी और वाणिज्यिक वाहनों के लिए फिटनेस प्रमाण प्रमाण के नवीनीकरण शुल्क में वृद्धि हो जाएगी। ठीक है, इतना सब होगा अगर आप पुराने वाहन ही रखते हो तो। और क्या होगा, अनुपयुक्त वाहनों का स्वतः पंजीकरण निरस्त हो जाएगा। ठीक है, इस नीति के अनुसार निम्न वाहनों को छूट दी जाएगी। कौन से वाहनों को छूट दी जाएगी? तो मजबूत हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहन, सीएनजी, इथेनॉल और एलपीजी वाले वाहन और खेतों में प्रयुक्त होने वाले कृषि उपकरण जैसे ट्रैक्टर, टिलर और हार्वेस्टर, राइट, ओके। अच्छा, इसमें ये नहीं दिया गया है कि जो स्क्रैपिंग वाली जो ईयर्स हैं वो कितने हैं। तो गाइज जो पर्सनल व्हीकल है उसके लिए बीस साल हैं और जो कमर्शियल व्हीकल है उसके लिए पंद्रह साल हैं, ठीक है, पंद्रह एंड बीस, बीस एंड पंद्रह। जीवाश्म मुक्त इस्पात, ग्रीन स्टील, ये क्वेश्चन भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि स्वीडन जो है ये जीवाश्म ईंधन मुक्त इस्पात यानी कि ग्रीन स्टील का उत्पादन करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। तो वर्ल्ड में कौन सा कंट्री ग्रीन स्टील का उत्पादन करने वाला पहला देश बना है? स्वीडन। स्वीडन तो कई बार आया है हमारे इसी current affairs में, तो एक बार और आया था, किस लिए आया था बताइए जल्दी से। अब हमारा जो शुक्रयान है इसरो का, तो शुक्रयान के लिए इसरो के साथ किसने हाथ मिलाया है? आई I mean mean, समझौता किया, समझौता नहीं मतलब साथ साथ काम करेंगे उस पर ये, तो स्वीडन ही है वो, ठीक है। और स्वीडन की कैपिटल क्या है? आ, फिर से बोलना नहीं, बोलना नहीं, बोलना नहीं, इस, स्वीडन की स्टॉकहोम, यस ओके। तो अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। तो स्वीडन की एक और न्यूज हमारे सामने आ चुकी है कि ग्रीन स्टील का उत्पादन करने वाला, और ग्रीन स्टील होता क्या है? जीवाश्म ईंधन मुक्त स्टील होता है ये, इसको बोलते हैं ग्रीन स्टील। और इसका उत्पादन करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है स्वीडन। ओके गाइस, थोड़ा ना आगे आगे जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी से बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी से जल्दी जल्दी से। वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक, तो आईटीयू इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन द्वारा वैश्विक साइबर सुरक्षा global cyber security index launch किया गया है। इसमें जो आ, मतलब इसके जो मापन स्तंभ है, माप करने के स्तंभ है, वो ये वाले हैं। इसको आप याद रखिए या मत रखिए, आपकी मर्जी है। इसमें जो है इंडिया की रैंक, यस इंडिया की रैंक यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है। मान लीजिए दसवां स्थान, वाओ, इसमें तो थोड़ा सा अच्छा कर दिया इंडिया ने। साइबर सुरक्षा में, साइबर सुरक्षा में इंडिया की रैंक टेंथ है, ठीक है। और नंबर वन पे I think America ही होगा, हाँ जी अमेरिका ही है, ठीक है। नंबर वन है अमेरिका, ये रहा। और हमारा इंडिया है नंबर टेन पे। किसने जारी किया है ये साइबर सुरक्षा इंडेक्स? तो जारी किया है ये आईटीयू ने। और ओके, बस इतना ही इसमें किसने जारी किया है और किस कौन टॉप है कौन लास्ट है। आगे बढ़ते हैं।
अच्छा साइबर सुरक्षा में जो लास्ट है वो क्या है पता है? ये तीनों माइक्रोनेशिया। अच्छा बताइए, अगर आपने मैप देखा है, पॉलिटिकल मैप वर्ल्ड का, तो माइक्रोनेशिया किधर है? जल्दी से बताइए माइक्रोनेशिया किधर है? तो आपने देखा होगा जब भी, भी आप ऑस्ट्रेलिया का मैप पढ़ते हो ना, तो वहीं पे आपको ऑस्ट्रेलिया के आ, तो, उत्तर पूर्व में, ठीक है, माइक्रोनेशिया, पोलिनेशिया और मेलानेशिया, ये तीन द्वीप मिलते हैं छोटे मोटे। नीचे अगर आप साउथ में देखोगे, साउथ ईस्ट में, तो वहाँ पे आपको मिलेगा न्यूजीलैंड, और फिर ऑस्ट्रेलिया तो है ही। तो ये सारे, इस सारे को मिला के बोला जाता है क्या? ओशिनिया महाद्वीप, ठीक है। ओशिनिया तो नाम आपने सुना ही होगा। तो ओशिनिया में क्या क्या आता है? ऑस्ट्रेलिया आता है, न्यूजीलैंड आता है, एंड साथ में ये द्वीप हैं बहुत छोटे छोटे, इनका तो नाम भी सबको पता है, खैर माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पोलिनेशिया, लेकिन और भी बहुत ही छोटे छोटे से द्वीप हैं। आपको अगर कभी कभी क्या अभी देखो मैं आपको, तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। इसी सबको मिला के क्या बोलते हैं? माइक्रोनेशिया। तो ये माइक्रोनेशिया है। और वेटिकन सिटी तो सब जनसंख्या में भी सबसे छोटा है वर्ल्ड में, और, और क्या बोलते हैं, क्षेत्रफल में भी सबसे छोटा है, और यमन साथ में। इन सबको लास्ट का नंबर मिला है साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में। तो हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, वेटिकन सिटी कौन से महाद्वीप में है? तो यूरोप में है। आगे बढ़ते हैं। टॉप 500 की सूची आई है। किसकी सूची है? कंप्यूटर्स की सूची है। और सबसे जो सुपर, सबसे ज़्यादा तेज गति वाला कंप्यूटर कौन सा है? जापान का है गाइस, फुगाकू। जापान का फुगाकू ये जो है सुपर कंप्यूटर फास्टेस्ट है वर्ल्ड में, ठीक है, याद रखना है। सबसे I mean fastest computer in the world कौन सा? फुगाकू है। ओके, फुगाकू याद रखना है, फुगाकू भूलना नहीं है। अच्छा, हमारे यहाँ से कौन कौन से कंप्यूटर किसी ने नाम अपना नाम यहाँ पे दर्ज करवाया है या नहीं? तो यस, हमारे भी यहाँ से तीन कंप्यूटर हैं। कौन कौन से हैं? परम सिद्धि नब्बे, प्रत्यूष 108 तथा मिहिर 188, ठीक है। परम सिद्धि, प्रत्यूष, मिहिर, इन तीनों ने यहाँ पे अपना नाम इंक्लूड करवाया है। नब्बेवीं रैंक, एक सौ आठवीं रैंक और मिहि-, और मिहिर की है एक सौ अट्ठासीवीं। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं। हमारे यहाँ से भी तीन कंप्यूटर हैं, फुगाकू आप देख लीजिए। अच्छा, समिट कहाँ का है? तो समिट अमेरिका का है। सियरा सियरा भी अमेरिका का है। सियरा तो अमेरिका का ही होगा, आपने देखा नहीं है सियरा मादा जो एक रेंज है वो अमेरिका में ही है, तो अमेरिका का ही होगा सियरा भी। उसके बाद <coughs> सॉरी, उसके बाद है सनवे ताई हुला ताई हुलाइट। नाम अगर आपको अजीब से लग जाए ना तो समझ लेना चाइना का ही होंगे। <laughs> ओके, और ये पर्लमूटर ये अमेरिका। तो इतना ज़्यादा हमको याद नहीं रखना है, बस आप ये याद रखिए, दो चार तीन चार को याद रख लीजिए। जैसे फुगाकू तो आपको याद रखना ही रखना हंड्रेड परसेंट। इंडिया के तीनों याद रखने हैं, प्रत्युष, मिहिर और प्रत्युष मिहिर एंड परम सिद्धि। और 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 ये सबमिट को याद रख लीजिए, शेरा को याद रख लीजिए, बस इससे ज़्यादा याद रखना ही नहीं है। हाइपरसोनिक पवन सुरंग, तो हाइपरसोनिक पवन सुरंग में उन्नीस दिसंबर 2020 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने उन्नत हाइपरसोनिक पवन सुरंग H W T hypersonic water tunnel, हाँ इसका नाम हो जाएगा। मैं इंग्लिश में सोच रही थी एच डब्ल्यू टी का फुल फॉर्म क्या होगा, तो सोचते सोचते ध्यान में आ गया हाइपरसोनिक वाटर, वाटर नहीं वाइंड, सॉरी वाटर बोल रही हूँ, वाइंड टनल, ओके। तो परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया गया है और डीआरडीओ के हैदराबाद स्थित doctor APJ Abdul Kalam missile परिसर में स्थित है। अच्छा, अभी हैदराबाद को ना ट्री सिटी का वो मिला था एक साल के लिए, इसको ट्री एक साल के लिए पता नहीं, ये तो पता नहीं कितने साल के लिए बनाया, लेकिन ट्री सिटी बना दिया गया है हैदराबाद। और ये कल के यूपीएससी एग्जाम में भी था, इससे रिलेटेड रिलेटेड कोई स्टेटमेंट था, ठीक है। आपने अगर दिया है वो एग्जाम तो आपको तो पता ही होगा। तो अब हम यहाँ पे आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे कुछ ऐसा ऐसा कुछ है नहीं। हाइपरसोनिक पवन सुरंग बनाने वाला अच्छा भारत जो है अमेरिका रूस के बाद तीसरा देश है, ओके। हाइपरसोनिक सुरंग बनाने वाला भारत अमेरिका और रशिया के बाद थर्ड कंट्री है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा, स्टील के उत्पादन में भारत की रैंक कौन सी है? भारत सेकेंड नंबर पर है चाइना के बाद, ओके। अब यहाँ पे कुछ शरीर एवं स्वास्थ्य विषयक वैज्ञानिक गतिविधियां हैं और ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, जल्दी से कर लेते हैं गाइस, थोड़ा सा थोड़ा सा स्पीड को मैं फास्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, इसको लॉन्च किया था पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। ऐसा नहीं है कि किसी स्थान पे किसी प्लेस पे जाके इनको लॉन्च किया गया है उसको, ऐसा नहीं है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसको लॉन्च किया है आयुष्मान भारत डिजिटल अभियान को, डिजिटल मिशन बोलो कुछ भी, ओके। सो अब इस मिशन को लॉन्च कहाँ का किया जा रहा है? तो छः यूटीज़ में लॉन्च किया जा रहा है इसको। अब वो छः यूटीज़ के नाम भी याद रखने हैं कि हाँ हो सकता है कि वो आ जाएं, बिल्कुल हो सकता है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरुआत करी है, छः यूटीज़ में करिए, पूछा जा सकता है कौन कौन सी यूटीज़ हैं वो, तो आगे हम पढ़ेंगे उनको भी, ओके। और इस मिशन का राष्ट्रव्यापी शुभारंभ आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर किया गया है। इसमें यूटीज़ कौन कौन सी है उसका नाम तो यहाँ पे गिवन ही नहीं है, यूटीज़ का नाम नहीं गिवन है गाइस, हमको खुद ही देखना पड़ेगा गूगल बाबा के पास जाके, ओके। सो आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय प्रधानमंत्री पोषण योजना, तो पीएम मोदी की अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल मंत्रिमंडलीय समिति। अच्छा एक बात बताइए, मंत्रिमंडल एवं मंत्रिपरिषद में डिफरेंस क्या होता है? अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी है तो आप इसका आंसर जानते हैं, अदरवाइज आप नहीं जानते। मंत्रिमंडल एवं मंत्रिपरिषद में क्या डिफरेंस है बताइएगा। अगर आपको नहीं भी पता है तो फिर लक्ष्मीकांत में पढ़ के बताइए, और लक्ष्मीकांत अगर आपके पास नहीं है तो आप गूगल से बताइए, और अगर लक्ष्मीकांत आपके पास नहीं है तो मेरे पास है लक्ष्मीकांत, उसकी पूरी पीडीएफ है, आपको दे सकती हूँ, ठीक है। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे राष्ट्रीय प्रधानमंत्री पोषण योजना, इसकी अभी मंजूरी प्रदान की गई है और एक से आठवीं तक के स्कूल को कवर करेगा, ये तो आपको पता ही है। केंद्रीय प्रायोजित योजना है ये, ये भी आपको पता ही है। प्रायोजित का मतलब क्या होता है पता है? एक तो सेंट्रल सेक्टर योजना होती है, एक सेंट्रल स्पॉन्सर योजना होती है। तो जो सेंट्रल सेक्टर योजना होती है उसमें तो पूरा का पूरा पैसा केंद्र सरकार ही लगाती है, फंडेड जो किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ही किया जाता है। लेकिन जो सेंट्रल स्पॉन्सर योजना होती है उनमें केंद्र का और राज्य का हिस्सा होता है। जैसे कि जो आयुष्मान भारत योजना है, अगर उसी को ले लिया जाए तो उसमें सिक्सटी फोर्टी का रेशियो है। आपने देखा होगा लास्ट ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी के यूपी पीसीएस में भी ये एग्जाम में आया था। तो सिक्सटी और फोर्टी का रेशियो है इसमें। अगर सौ रुपये इसमें फंड किए जाएँगे आयुष्मान भारत योजना के लिए तो साठ रुपये केंद्र देगा और चालीस रुपये स्टेट देंगे, ठीक है। तो सेंट्रल स्पॉन्सर योजना तो हो गई ये, दोनों में डिफरेंस आपको पता चल गया। और सेंट्रल सेक्टर योजना क्या होती है, हंड्रेड परसेंट सेंट्रली फंडेड होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये योजना जो है पूर्व में चल रही स्कूलों में मिड डे मील योजना के लिए राष्ट्रीय योजना जिसे मिड डे मील योजना के नाम से जाना जाता है का स्थान ले लेगी। ओके, स्थान तो लेगी ही अब फिर, ठीक है। राष्ट्रीय प्रधानमंत्री पोषण योजना मिड डे मील का स्थान लेगी। मिड डे मील कब शुरू हुआ था? सबसे पहले तो तमिलनाडु से स्टार्ट हुआ था। हुआ कहाँ से था, हुआ कब था, तो ये मेरे को एग्जैक्टली डेट याद नहीं है, सॉरी सॉरी सॉरी। आईसीडीएस की तो डेट याद है, नाइनटीन सेवेंटी फाइव से स्टार्ट हुआ था, बट इसकी याद नहीं है मिड डे मील की, सॉरी। ओके, आगे बढ़ते हैं। मेडिसिन फ्रॉम द स्काई अच्छी सी लग रही है ना, पढ़ने में भी अच्छा लग रहा है। मेडिसिन फ्रॉम द स्काई तो अच्छा लग रहा है, तो उसको पेपर बनाने वाले को भी अच्छा लग गया हो आई थिंक <laughs> सो ये आ सकता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट सा लग रहा है। तेलंगाना के विकाराबाद जिले से, जिले वाला कोई नहीं पूछ रहा, पूछेगा तो बस यही कि मेडिसिन फ्रॉम द स्काई जो परियोजना है किस राज्य के द्वारा स्टार्ट करी गई है, तो तेलंगाना के द्वारा। ओके, तेलंगाना जो कि हमारा 2014 में 2 जून को बना हुआ उनतीसवां स्टेट है भारत का, लेकिन अब उनतीसवां तो था उस टाइम पे, अब तो अट्ठाईस स्टेट है भारत में, अब अट्ठाईस नंबर का ही बोला जाएगा ना। अब इतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए हमको, ऐसे पूछने भी वाला नहीं है कोई। आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया ना मेडिसिन फ्रॉम द स्काई कौन, तेलंगाना।
हृदयघात शोध हेतु भारत का पहला बायोटेक बायोटेक नहीं बायोबैंक। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय, इसके अच्छा वो बताइए आप, मिनिस्ट्री ये किसके पास है इस टाइम? पहले तो डॉक्टर हर्षवर्धन के पास थी, इस टाइम किसके पास है? तो मनसुख, नहीं नहीं नहीं, मैंने गलत बोल दिया। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री मंत्रालय किसके पास है? एक्चुअली जब से मंत्री चेंज हुआ है ना, ये चेंज हुआ है मंत्रिमंडल में, मुझे भी कंफ्यूजन है बहुत ज़्यादा, फिर से पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो Shri Chitra Tirunal institute for medical science and technology में भारत के पहले हृदयघात शोध bank N H F B national heart failure bio bank का उद्घाटन किया गया। ठीक है, तो बस आपको यही याद रखना है कि भारत का हृदयघात शोध हेतु भारत का पहला बायो बैंक कहाँ पे स्टार्ट किया गया है? तो केरला में स्टार्ट किया गया है। कॉलेज वॉलेज का नाम कोई नहीं पूछ रहा, कहाँ पे? केरल में। कहाँ पे? केरल में। ओके यस, आगे बढ़ते हैं Goa. Yes guys, again a most important question, Goa देश का प्रथम रेबीज मुक्त राज्य बन गया, ठीक है। फर्स्ट स्टेट बना है गोवा रेबीज फ्री होने वाला, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। देश का पहला रेबीज मुक्त राज्य गोवा। और आ, किसी और चीज़ के लिए भी गोवा आया था न्यूज़ में, अब मुझे याद नहीं आ रहा वो, अगर यहाँ पे अगर गिवन होगा तो देखते हैं। हाँ, रेबीज के बारे में तो आप लोग जानते ही हो, एक जलांतक रोग है, कुत्ते के काटने से फैलता है वैसे तो, वायरस के कारण। ओके, पानी को देखने से आई थिंक उसमें पानी वानी से भी कोई टेंशन होती है रेबीज के पेशेंट को, ये मुझे जानता जानकारी नहीं है इसके बारे में। चीन जो है मलेरिया मुक्त घोषित हुआ गया है। वाह, चीन चीन वाले क्या कर रहे हैं, खुद मलेरिया फ्री हो रहे हैं और बा, बाकी पूरे वर्ल्ड को कोरोना दे रहे हैं, ठीक है। ये अच्छे लोग हैं, बहुत अच्छे हैं। ओके, तो डब्ल्यू एच ओ ने चीन को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है। ओके, डब्ल्यू एच ओ ने चीन को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया। आप लोग आप लोगों को ना ये तो इजीली याद रहेगा कि सबको तो कोरोना दे रहा है, खुद मलेरिया का फ्री हो रहा है, मलेरिया से फ्री हो रहा है। ओके, अरे यार बैक हो गया ये तो, वहीं से खुली हो, वहीं से खुली हो, हाँ वहीं से खुला है <laughs> वहीं से खुला है ना, हाँ जी वहीं से खुला है। तो ये हमने पढ़ लिया कि चाइना जो है अभी मलेरिया फ्री हुआ है। अच्छा, हमारा इंडिया का टारगेट कब है मलेरिया फ्री होने का, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए। तो गाइज मलेरिया से फ्री होने का जो टारगेट है वो है 2030 और टीबी से फ्री होने का जो टारगेट है वो है 2025। ठीक है, 25 टीबी और 30 मलेरिया, 25 टीबी 30 मलेरिया, 25 टीबी 30 मलेरिया, याद रखिएगा। ठीक है, यस।
टू डी जी आयुष ये क्या है? तो ये इसका तो नाम आपने सुना ही होगा, सुना होगा, सुना होगा, सुना होगा आपने। Drug controller general of India ने कोविड नाइन्टीन महामारी की दवा anti covid drug two deoxy D glucose, अब तो पता चल ही गया होगा जब मैंने पूरा नाम पढ़ दिया तो अब तो आपको याद आ गया होगा कि क्या है ये टू डी ऑक्सी डी ग्लूकोज, और इसको क्या बोलते हैं, टू डी जी बोलते हैं, कि आपात इस्तेमाल को मंजूरी प्रदान कर दी। ये बनाया किसने था? तो डीआरडीओ ने बनाया था। और ये किया है तो पता नहीं अब किसकी कॉल आ जाती है मुझे, सॉरी। आगे बढ़ते हैं। हम्म, कहाँ पे थे हम? कॉल पे मेरा ध्यान जा रहा है, नंबर पे ध्यान जा रहा है, किसका नंबर था, और नंबर मुझे पता चल गया <laughs> फ्रॉड। एक्चुअली मैंने इस टाइम इंटरनेट ऑफ कर रखा है, वरना लिखा हुआ आ जाता फ्रॉड का नंबर है ये, मतलब कि ये ना स्पैम है, ठीक है। ओके आगे बढ़ते हैं। तो, तो ये दवा, इस दवा के बारे में आपने सुना ही होगा ऑलरेडी, बहुत चर्चा में थी, ओरल थी ये एक्चुअली, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ नहीं है वैसे कि ये ओरल थी या कैसी थी, ओरल थी ये, इतना मेरे को पता है। कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन, तो ये तो आपको पता ही है, हमारे यहाँ भी दो स्ट्रेन खोजे गए। हमारे यहाँ क्या यार पता नहीं, लोगों ने नाम दे दिया कि इंडिया के वायरस हैं, अब हमारे यहाँ पता नहीं क्या चक्कर था। एक्चुअली कप्पा और डेल्टा दो, दो वेरिएंट हमारे यहाँ भी मिले, और उनको बोल दिया गया कि जैसे कोरोना को बोला गया कि चाइना का है, उसी तरीके से उन दोनों स्ट्रेन को बोल दिया गया कि ये इंडिया के हैं। लेकिन इंडिया के जो विदेश मंत्रालय था उसने इस चीज़ पे आपत्ति जताई थी कि हमारे यहाँ का क्यों बोल रहे हो, जैसे, जैसे कि चाइना कहता है कि हमारा, हमारा क्या मतलब कोरोना से, हमने थोड़ा ना, मतलब चाइना को दिक्कत होती है ना जब उस पर आरोप लगाए जाते हैं, तो ठीक वैसे ही इंडिया के विदेश मंत्रालय ने भी इस पर बहुत ज़्यादा विरोध किया था इस चीज़ का कि इंडिया का क्यों बोल रहे हो इसको। कप्पा और डेल्टा दोनों इंडिया में मिले थे, लेकिन ओके आगे बढ़ते हैं। तो कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन यूनाइटेड किंगडम में खोजा गया है, उसका नाम तो ये है बी वन वन सेवन। इसको नाम वाम मत याद रखो गाइस, इतना ये इतना याद हम रख भी नहीं सकते, कोई रख लेगा इतना लंबा नाम याद? वी यू आई दो हज़ार बीस बारह। अच्छा ये तो लेकिन डेट, हाँ ये डेट हो सकती है। ओके ओके आगे बढ़ते हैं। हमारे यहाँ के जो डेल्टा, उनका नाम आपको याद रखना, कप्पा एंड डेल्टा। हमारे यहाँ के जो वेरिएंट थे कप्पा एंड डेल्टा। अच्छा यू, हाँ ये चीज़ अब एक कुछ मैचिंग में आ सकता है गाइज, जैसे कि जो यूके में खोजा गया है वेरिएंट, उसका नाम क्या है? अल्फ़ा। जो दक्षिण अफ्रीका में खोजा गया है वो है बीटा। जो ब्राज़ील में खोजा गया है वो है गामा। जो इंडिया में खोजे गए हैं वो है कप्पा और डेल्टा। तो मैंने सही सोचा ना, आ सकते हैं ना ये मैच करने के लिए। पाँच अभी हमने याद करे हैं कौन कौन से, कप्पा और डेल्टा तो हमको पता है हमारे इंडिया के हैं। और यूके का कौन सा है? अल्फ़ा है, बीटा है दक्षिण अफ्रीका का, गामा है ब्राज़ील का। याद रखना है आपको, याद ये वैसे होगा नहीं, एक बार आप लिख लीजिए, उसके बाद दोबारा पढ़ लीजिए तब याद होगा। तो अखिल भारतीय कोविड नाइन्टीन कार्यक्रम, इसका शुरुआत किसने की है? पीएम मोदी ने करी है। तो कौन कौन से टीके वगैरह हैं ये तो आपको पता ही होगा, क्योंकि ये तो डेली की न्यूज़ चल रही है। अच्छा एक चीज़ और, कल के पेपर में एक क्वेश्चन आया था जो कोरोना से नहीं था, लेकिन इनडायरेक्टली था, कोई सोच भी नहीं सकता कि ये क्वेश्चन कोरोना से है। वो था ए सी ई टू क्या है, था ना एक question, A C E to क्या है, फुल कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ था ए सी ई टू। तो उसका मतलब किससे था? विषाणु जनित रोगों के प्रसार से था, ठीक है। तो अब यहाँ पे आ जाते हैं लौट कर हम, कौन कौन सी वैक्सीन कहाँ कहाँ की है ये तो आपको पता ही होगा, सब सारी वैक्सीन के नाम आप जानते होंगे, ये मेरे को पता है, इसको हम पढ़ते ही नहीं है इसीलिए, क्योंकि वैक्सीन के बारे में तो हम रोज़ ही सुन रहे हैं यार, क्या पढ़े इसको। तो अब भारत सरकार ने एक्चुअली अब जो अपने पड़ोसी हैं उनकी सहायता करने के लिए एक वैक्सीन मैत्री पहल को लॉन्च किया था। कौन सी पहल? वैक्सीन मैत्री पहल को लॉन्च किया था। और वैक्सीन मैत्री के तहत तो जो टीका प्राप्त करने वाला देश पहला था वो था भूटान, ठीक है, भूटान पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। सो गाइज यहाँ से स्टार्ट होगा ये अद्यतन पर्यावरण विज्ञान, और पर्यावरण विज्ञान भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, आ सकता है हमारे एग्जाम में। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही, आपसे नेक्स्ट किसी वीडियो में मिलते हैं, ठीक है। और गाइज वो मैगजीन तो मेरी आनी है या नहीं आनी है पता नहीं, उन्होंने बोला था कि अगर मंगलवार तक आपके पास, मंगलवार का कब है वैसे, मंगलवार आज क्या है, मंडे, और आज है ग्यारह तारीख, बारह, ठीक है, देखते हैं। मेरे को तो तेरह तारीख दिखा रहा था अमेजन पे कि तेरह को मिलेगी। और जो पी सी एस मंत्रा वाले हैं उन्होंने बोला है, रमेश जी खैर यार ये कॉल मेरे को उठानी थी बट थोड़ा सा बाद में उठाएंगे। ये कॉल थोड़ी सी इंपॉर्टेंट थी गाइज, और वैसे भी हम इस सेशन को एंड ही करने वाले थे। तो हम मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट सेशन में, ओके। और वो मैगजीन जल्दी ही I think आ जाए, और अगर पी सी एस मंत्रा ने वैसे बोल दिया है कि अगर नहीं आई तो पैसे वापस कर देंगे आपके, क्योंकि अब टेन डेज़ भी नहीं है, उसमें टेन मॉक टेस्ट हैं तो टेन डेज़ भी नहीं है अब हमारे पास बच रहे। तो देखते हैं क्या होता है, ठीक है। Okay, thank you so much and bye bye.